दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं how to clear all cache Windows 10 and Windows 11। Windows 10 and Windows 11 में किस तरह हम कैशेस को, जंक्स फाइल को रिमूव कर सकते हैं और अपने पीसी की स्पीड को इन्हांस कर सकते हैं। सबसे पहले हमने विंडो प्लस आर प्रेस करना है और हमारे पास एक डायलॉग बॉक्स अपीयर होगा, यानी कि रन कमांड हमारे पास अपीयर होगा। यहाँ पर हमने टाइप करना है सिंपल एक कमांड को gpedit.msc, यानी कि ग्रुप एडिट पॉलिसी डॉट एम एस सी, ये टाइप करना है और ओके के बटन पर अप्लाई करना है। तो जैसे हम ये टाइप कर लेंगे, ओके करेंगे तो हमारे पास एक डायलॉग बॉक्स अपीयर होगा जो कि ग्रुप एडिट पॉलिसी का है। इसको हम थोड़ा सा सेट कर लेते हैं। सेट करने के बाद हमने यहाँ पर एक सेटिंग करनी है जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट सेटिंग है। सबसे पहले हमने एडमिनिस्ट्रेटिव सेटिंग जो है, ये टेम्पलेट सेटिंग है, इसको हमने सिलेक्ट करना है, यानी कि एडमिनिस्ट्रेटिव टेम्पलेट सेटिंग को सिलेक्ट करना है और इसके बाद सिस्टम को सिलेक्ट करना है और बॉटम में हमने फाइंड करना है स्टोरेज सेंस। तो जैसे स्टोरेज सेंस हम फाइंड कर लेंगे, यानी कि एस के कॉलम में आपने या एस की रो में आपने फाइंड करना है फोल्डर को जो कि स्टोरेज सेंस का है, तो इसको हमने सिलेक्ट करना है। तो अलाउ स्टोरेज सेंस, इसको हमने सिलेक्ट करना है, इसके ऊपर डबल क्लिक करना है। जैसे ही हम इसके ऊपर डबल क्लिक करेंगे, एक बॉक्स हमारे पास अपीयर होगा स्टोरेज सेंस का। इस बॉक्स में अगर हम देखें तो हमारे पास तीन ऑप्शंस हैं, नॉट कॉन्फ़िग्ड और इनेबल, डिसेबल। तो हमने क्या करना है, इस सेटिंग को इनेबल करना है। इसका बेनिफिट ये है कि ऑटोमेटिकली हमारी जंक्स फाइल जो है वो रिमूव हो जाएंगी अप्लाई ओके करने से। तो इसके लिए हमने एक और सेटिंग करनी है जिससे ये वर्क करेगी। तो सबसे पहले हमने क्या करना है, सर्च में आना है और यहाँ पर हमने एक सिंपल कमांड टाइप करनी है स्टोरेज की। तो जैसे ही हम यहाँ पर स्टोरेज टाइप करेंगे और स्टोरेज पर क्लिक करेंगे, स्टोरेज सेटिंग पर, तो स्टोरेज सेटिंग का बॉक्स कुछ इस तरह से हमारे पास अपीयर होगा। तो यहाँ पर भी अगर हम देखें तो हमारे पास स्टोरेज सेंस है, तो इसकी कॉन्फ़िगरेशन पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर हमने क्या करना है, रन स्टोरेज, तो इसको हमने सेलेक्ट करना है वन डे या एवरी डे या एवरी वीक, एवरी मंथ। तो यहाँ पर एवरी वीक मैं इसको सेट करूँगा। तो जैसे ही हम ये सेटिंग कर लेंगे, हमने सिंपल इस बॉक्स को क्लोज करना है, तो हमारी ऑटोमेटिकली जंक्स फाइल जो है वो रिमूव हो जाएंगी आफ्टर वन वीक। इसके बाद विंडो प्लस आर प्रेस करना है, रन कमांड अपीयर होगा। यहाँ पर हमने सिंपल कमांड टाइप करनी है क्लीन एम जी आर। तो जैसे ये टाइप कर लेंगे, ओके के बटन पर अप्लाई करेंगे तो इसका मिनी बॉक्स हमारे पास कुछ इस तरह से अपीयर होगा। सी डी ई ड्राइव है, इसमें हमने सी को सिलेक्ट करना है, ओके करना है। तो जैसे ही हम इसको ओके करेंगे तो इसका मिनी बॉक्स हमारे पास ऑटोमेटिकली अपीयर होगा या ऑटोमेटिकली प्रोसेस जो है वो कंटिन्यू हो जाएगा। जस्ट हमने यहाँ पर टिक के बटन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही इन बॉक्स में हमने टिक के बटन पर क्लिक करना है, ओके करना है और डिलीट फाइल्स करना है। जितनी भी जंक्स फाइल्स हैं और कैशे मेमोरीज हैं वो हमारे सिस्टम से रिमूव हो जाएंगी और रिमूव होने के बाद रिसाइकल बिन से भी रिमूव हो जाएंगी, जिससे क्या होगा, हमारे पीसी की स्पीड काफ़ी फास्ट होने वाली है। बहुत ही आसान मेथड है इसको करने का। तो आपने यहाँ पर चंद सेकंड वेट करना है, विंडो प्लस आर करना है। जैसे ही हम विंडो प्लस आर प्रेस करेंगे और यहाँ पर हमने टेम्प करना है, यानी कि टेम्प की कमांड टाइप करनी है, ओके करना है, तो एक बॉक्स हमारे पास अपीयर होगा जो कि टेम्प का है, यानी कि टेम्परेरी फाइल्स का है। कंटिन्यू करना है और कंट्रोल ए करना है, यानी कि कंट्रोल ए करने से तमाम फाइल सेलेक्ट हो जाएंगी। तो जैसे ही हम इसको कंट्रोल ए कर लेंगे और राइट क्लिक करेंगे तो एक मेन्यू हमारे पास अपीयर होगा। इस मेन्यू में हमने सेलेक्ट करना है डिलीट, तो डिलीट के बटन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही हम इसको डिलीट करेंगे तो तमाम फाइल्स यहाँ से रिमूव हो जाएंगी और इस बॉक्स को हम क्लोज करेंगे। इसके बाद फिर हमने विंडो प्लस आर प्रेस करना है और यहाँ पर टाइप करना है परसेंटेज टेम्प परसेंटेज। तो जितनी भी फाइल्स हैं जो कि टेम्परेरी फाइल्स हैं, कैशे फाइल्स हैं या इंटरनेट से रिलेटेड हैं, ये भी हमारे पास एलिमिनेट हो जाएंगी। कंट्रोल ए करना है। तो जैसे ही हम कंट्रोल ए करेंगे तो ये तमाम सेलेक्ट हो जाएंगी। राइट क्लिक करना है, डिलीट करना है, तो तमाम फाइल जो है रिमूव हो जाएंगी। चेक के बटन पर क्लिक करना है, स्किप करना है, तो जितनी भी फाइल्स हैं वो रिमूव होकर रिसाइकल बिन में शिफ्ट हो जाएंगी। इसके बाद फिर हमने विंडो प्लस आर प्रेस करना है, रन कमांड को ओपन करना है और यहाँ पर टाइप करना है प्रीफेच। तो प्रीफेच टाइप करने के बाद सिंपल फिर हमने ओके के बटन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही ओके करेंगे तो प्रीफिच का बॉक्स हमारे पास अपीयर होगा। कंटिन्यू करेंगे। कंटिन्यू करने के बाद कुछ फाइल्स हमारे पास एलिमिनेट होंगी या अपीयर होंगी। यहाँ पर हमने कंट्रोल ए करना है, राइट क्लिक करना है और मेन्यू में सिलेक्ट करना है डिलीट। तो जैसे ही डिलीट को सिलेक्ट करेंगे तो तमाम फाइल जो है वो रिमूव हो जाएंगी। ये सिंपल मेथड है तमाम जंक्स फाइल और जितनी भी कैशेस फाइल्स हैं उनको रिमूव करने का। इससे पीसी की जो performance है काफ़ी इंक्रीज हो जाएगी। तो अगर ये डायलॉग बॉक्स आपके पास अपीयर हो तो टिक करें, स्किप करें, तो जितनी भी फाइल्स हैं वो रिमूव हो जाएंगी। और इस बॉक्स को क्लोज करेंगे। इसके बाद फिर हम विंडो प्लस आर प्रेस करेंगे तो रन कमांड का बॉक्स अपीयर होगा। यहाँ पर हमने सिंपल कमांड टाइप करनी है सर्विसेज डॉट एम एस सी और ओके करना है। तो जैसे ही हम services dot M S C type करके ओके करेंगे तो सर्विसेज का बॉक्स हमारे पास अपीयर होगा। यहाँ पर हमने फाइंड करना है सिसमेन। तो ये बेसिकली सुपर फीच मेमोरीज हैं, इसको हमने डिसेबल करना है। तो सिसमेन एस का बटन प्रेस करेंगे तो हम सिसमेन को फाइंड कर लेंगे बहुत ही इजीली। इसके ऊपर डबल क्लिक करेंगे और इस मिनी बॉक्स को हमने राइट साइड पर सेट करना है। तो यहाँ पर क्या करना है, स्टार्टअप टाइप, इसको हमने ऑटोमेटिक से डिसेबल करना है और अप्लाई करना है, ओके करना है। तो यहाँ पर हमने तीन सेटिंग करनी है, एक सेटिंग हम कर चुके हैं। इसके बाद हमने फाइंड करना है विंडो अपडेट्स, यानी कि विंडोज़ अपडेट। तो इसको हमने डब्ल्यू का बटन प्रेस करना है और फाइंड करना है विंडो अपडेट। तो जैसे ही हम इसको फाइंड कर लेंगे, इसके साथ भी हमने सिंपल प्रोसेस करना है।
तो यहाँ पर हम देख सकते हैं विंडोज़ अपडेट, इसके ऊपर डबल क्लिक करेंगे तो सिंपल वही डायलॉग बॉक्स हमारे पास अपीयर होगा। यहाँ पर भी मैनुअल से इसको हमने डिसेबल करना है, तो जितनी भी हमारे पास कैशे क्रिएट होती हैं तो इससे क्या होगा, वो कैशे क्रिएट नहीं होंगी और हमारे पीसी की स्पीड काफ़ी फास्ट हो जाएगी। थर्ड नंबर पर विंडोज़ सर्च, इसको हमने सिलेक्ट करना है। इसके ऊपर डबल क्लिक करने के बाद ये बॉक्स हमारे पास अपीयर होगा। यहाँ पर भी हमने इसको डिसेबल करना है, इसकी स्टार्टअप टाइप को अप्लाई करना है, ओके करना है। तो इससे क्या होगा, हमारे पीसी की परफॉर्मेंस काफ़ी बेहतर होने वाली है एज़ कंपेयर टू प्रीवियस। इस सेटिंग को आप ज़रूर करके देखिएगा। रिसाइकल बिन को भी आपने क्लीन करना है या डिलीट करना है। जितनी भी जंक्स फाइल्स हैं इसके ऊपर राइट क्लिक करके इन तमाम फाइल्स को डिलीट करना है। इससे क्या होगा, हमारे पीसी की परफॉर्मेंस जो है वो काफ़ी फास्ट होने वाली है। तो इन तमाम जंक्स फाइल को आप इसी तरह से रिमूव कर लीजिएगा।